नमस्कार दोस्तों, वीडियो पर आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों फाइनली राजर्षि भर्तृहरि मत्स्य विश्वविद्यालय का टाइम टेबल जारी हो चुका है। यहाँ पर नोटिस भी देख सकते हो 20 मई 2022। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हो कि जो प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय वर्ष के BA, BSc, Bcom pass honours परीक्षा 2022 की समय सारणी विश्वविद्यालय वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। तो चलिए दोस्तों, एक बार आप सभी को मैं बता देता हूँ कि किस कितने तारीख से आपके एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैं फर्स्ट में बताना चाहूँगा जो बीए के स्टूडेंट है उन सभी के लिए बताना चाहूँगा कि जो बीए के एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं वो कब से स्टार्ट हो रहे हैं। यहाँ पर आपको देख सकते हो दोस्तों, तेईस मई से आपके एग्जाम है वो स्टार्ट हो रहे हैं, जो भी बीए के स्टूडेंट है उन सभी के। फर्स्ट में जो BA pass course, BA honours जो पार्ट फर्स्ट के स्टूडेंट है उन सभी के लिए बता रहा हूँ, और जितने भी स्टूडेंट है जैसे BA, BSc, Bcom, Bba सभी के लिए मैं बताने वाला हूँ, चाहे पार्ट फर्स्ट का हो, चाहे पार्ट सेकंड का हो, चाहे पार्ट थर्ड का हो। यहाँ पर बिल्कुल क्लियरली देख सकते हो दोस्तों, जो आपके एग्जाम है वो मंडे तीस मई से स्टार्ट हो रहे हैं। जो फर्स्ट पारी में आपका जो टाइम रहेगा वो ग्यारह बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक रहने वाला है। इसके बाद जो बीए पार्ट रेगुलर के स्टूडेंट है उनके लिए बारह चालीस से लेकर दो दस तक रहने वाला है। इसके बाद जो बीए पार्ट एनसी यानी नॉन कॉलेज के स्टूडेंट है उनके लिए ग्यारह बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक रहने वाला है। और जो बीए पार्ट एनसी के स्टूडेंट है यानी सेकंड पारी के, उनका टाइम बारह चालीस से लेकर दो दस तक रहने वाला है। ये यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, जो कि रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए है, ये फर्स्ट पारी, ये सेकंड पारी। यहाँ पर जो देख रहे हो ये जो नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट है उन सभी के लिए है, जो कि फर्स्ट पारी एंड सेकंड पारी। बाकी जो आपके एग्जाम तीस मई से स्टार्ट हो रहे हैं, फर्स्ट पेपर आपका जनरल इंग्लिश का रहे, हिंदी का रहेगा। इसके बाद दोस्तों जो लास्ट पेपर होने वाला है, जो भी बीए के छात्र हैं मतलब कि उनका लास्ट पेपर रहेगा वो आपका रहेगा जून सत्ताईस को। यहाँ पर देख सकते हो जून सत्ताईस को आपका लास्ट पेपर रहने वाला है, जो कि रेगुलर के स्टूडेंट है और साथ में जो प्राइवेट के स्टूडेंट है, प्राइवेट के स्टूडेंट्स का रहेगा last paper Indian music first और सेकंड पारी में इंडियन म्यूजिक सेकंड। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जैसे मैंने बीए के लिए बता दिया, इसके बाद यहाँ पर मैं बात करूँ जो बी को Bsc के स्टूडेंट है उन सभी के लिए, तो यहाँ पर Bsc के स्टूडेंट्स के लिए भी टाइम टेबल देख सकते हो। इनका जो टाइम रहेगा परीक्षाओं का दोस्तों वो आपका जैसे एक जून से परीक्षा स्टार्ट हो रही है। बाकी मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था कि जून के फर्स्ट वीक से ही आपके एग्जाम स्टार्ट हो सकते हैं। फिलहाल तीस मई से स्टार्ट हो रहे हैं। और बाकी जो टाइम रहेगा परीक्षाओं का, जो भी BSc pass course, BSc honours के जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है उन सभी के लिए, बाकी सबके लिए मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो पर पैसेंस बनाकर आप सभी को वीडियो को एंड तक वॉच करना होगा, पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। और जो पेपर हो रहा है आपका वो डेढ़ घंटे का पेपर आपका हो रहा है। बाकी जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है उनका टाइम रहेगा फर्स्ट पारी का ग्यारह बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक है। और जो Bsc पार्ट फर्स्ट के या यानी कि रेगुलर एंड एनसी स्टूडेंट है जो कि सेकंड पारी में उनका पेपर रहेगा वो बारह चालीस से लेकर दो दस तक रहने वाला है। लास्ट पेपर इनका जैसे एक जून से स्टार्ट हो रहा है, लास्ट पेपर इनका रहेगा मंडे सत्ताईस जून को। जो भी Bsc फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है उनका लास्ट पेपर सत्ताईस जून को होने वाला है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं बात करूँ Bcom की, तो जो जितने भी जो Bcom के स्टूडेंट है उन सभी के लिए यहाँ पर मैं बात करना चाहूँगा। तो यहाँ पर देख सकते हो जो भी Bcom के स्टूडेंट है उनके भी एग्जाम मतलब कि एक जून 2022 से स्टार्ट हो रहे हैं। फर्स्ट पेपर उनका जैसे 11 टाइम रहेगा फर्स्ट पेपर का, वो 11 बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक रहने वाला है। और जो यहाँ पर मैंने बताया ये फर्स्ट पारी के स्टूडेंट्स के लिए है और ये सेकंड पारी के स्टूडेंट्स के लिए है। बाकी कंफ्यूज मत होना, ये रेगुलर एनसी दोनों के लिए एक ही टाइम टेबल जारी किया गया है, जो Bcom के छात्र है साथ में जो Bsc के छात्र है उन सभी के लिए। इसके बाद दोस्तों जो सेकंड पारी में पेपर रहेगा वो बारह चालीस से लेकर दो दस तक रहने वाला है, उसका टाइम यही रहेगा। लास्ट पेपर रहने वाला है, जितने भी जो Bcom के छात्र है उनका जो लास्ट पेपर आपका रहेगा, जैसे फर्स्ट पार्ट का तो आपका रहेगा लास्ट पेपर 21 जून को। इसके बाद जो सेकंड ईयर के जो स्टूडेंट है Bcom सेकंड ईयर के, उनके एग्जाम 31 मई से स्टार्ट हो रहे हैं। और जैसे कि दो पारियों में पेपर होने वाला है, जैसे कि फर्स्ट पारी का टाइम रहेगा तीन बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक और सेकंड पारी का टाइम रहेगा साढ़े चार बजे से लेकर छः दस तक। इसके बाद दोस्तों जो लास्ट पेपर होने वाला है, जो भी Bcom सेकंड ईयर के स्टूडेंट है उनका लास्ट पेपर पंद्रह जून को होने वाला है। इसी के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं बात करूँ Bcom पार्ट थर्ड की, तो पार्ट थर्ड के जो एग्जाम है वो इकतीस मई से स्टार्ट हो रहे हैं और जो टाइम रहेगा उनकी परीक्षा होगा वो सुबह सात बजे से लेकर साढ़े आठ बजे तक रहने वाला है। और जो फर्स्ट पारी, जैसे यहाँ पर मैं रेगुलर और एनसी दोनों के लिए ही एक साथ जारी किया गया है एग्जाम टाइम टेबल, तो कंफ्यूज मत होना कि बाद में बोलो कि सर नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट्स के एग्जाम टाइम टेबल कब जारी किए जाएंगे, तो मैं यहाँ पर पहले क्लियर कर देता हूं, दोनों का एक साथ ही होने वाला है। फर्स्ट पारी आपकी सात बजे से लेकर साढ़े आठ बजे तक रहने वाली है, सेकंड पारी का टाइम आपका आठ चालीस से लेकर दस दस तक रहने वाला है। दो जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट है, Bcom फाइनल ईयर के स्टूडेंट है, उनके एग्जाम इकतीस मई से स्टार्ट हो रहे हैं, लास्ट पेपर उनका जून पंद्रह को होने वाला है। ये बिल्कुल यहाँ पर मैंने क्लियर कर दिया जो भी Bcom के छात्र हैं उन सभी के लिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो लास्ट दिखाई दे रहा है वो बी को जो बीए के छात्र है उन सभी के लिए दिखाई दे रहा है। जैसे कि बीए पार्ट फर्स्ट के लिए मैंने क्लियर कर दिया था, बीए पार्ट सेकंड के लिए आप देख सकते हो। और सभी टाइम टेबल आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएंगे, टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। यहाँ पर देख सकते हो जो दोस्तों जो बीए पास कोर्स और साथ में जो बीए ऑनर्स के पार्ट सेकंड के स्टूडेंट है, यहाँ पर मैं पहले क्लियर कर देता हूँ, जो पास कोर्स स्टूडेंट है साथ में ऑनर्स के जो स्टूडेंट है सभी का एक साथ जारी किया गया है, चाहे आप रेगुलर के स्टूडेंट हो चाहे आप प्राइवेट के स्टूडेंट हो, सभी का जो टाइम टेबल है एक साथ ही जारी किया गया है। बाकी जो आपके एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं वो तीस मई से ही स्टार्ट हो रहे हैं। यहाँ पर मैं बात करना चाहूँगा जो बीए पास कोर्स के जो सेकंड ईयर के स्टूडेंट हैं उनके लिए बात करना चाहूँगा, उनके एग्जाम तीस मई से स्टार्ट हो रहे हैं। और जैसे बीए सेकंड ईयर के जो स्टूडेंट हैं, जैसे रेगुलर स्टूडेंट है, तो उनका टाइम रहेगा तीन बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक फर्स्ट पेपर हिस्ट्री फर्स्ट का रहेगा। इसके बाद जो सेकंड पेपर रहेगा जो रेगुलर के स्टूडेंट है चार चालीस से लेकर छः दस तक रहने वाला है। इसके बाद जो बीए पार्ट सेकंड के जो नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट है उनका जो टाइम रहेगा तीन बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक रहने वाला है। और जो बीए नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट है जिनका टाइम रहेगा चार चालीस से लेकर छः दस तक। इसके बाद दोस्तों जो भी बीए के स्टूडेंट है सेकंड ईयर के, उनका लास्ट पेपर रहने वाला है वो रहेगा जून सत्ताईस को। जून सत्ताईस को उनका लास्ट पेपर रहने वाला है, जो कि Indian music second, Indian music first और इंडियन म्यूजिक सेकंड, इस प्रकार से आपका लास्ट पेपर रहने वाला है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं बात करना चाहूँगा जो बीए पास कोर्स फाइनल ईयर के स्टूडेंट है उन सभी के लिए, उनके भी एग्जाम 30 मई से ही स्टार्ट हो रहे हैं। और उसके बाद जो फर्स्ट पारी में जो एग्जाम होगा वो सात बजे से लेकर साढ़े आठ बजे तक रहने वाला है। सेकंड पारी का जो एग्जाम रहेगा वो आठ चालीस से लेकर साढ़े दस दस तक रहने वाला है। ये यहाँ पर मैंने रेगुलर के लिए बताया है। इसके बाद जो नॉन कॉलेजिएट के स्टूडेंट है उनका टाइम सात बजे से लेकर साढ़े आठ बजे तक रहने वाला है। और जो BA second year BA final के जो नॉन कॉलेजिएट के जो सेकंड पारी के जो एग्जाम है वो आठ चालीस से लेकर दस दस तक रहने वाला है। इनके लास्ट एग्जाम मतलब कि तीस मई से तो एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं जो भी बीए फाइनल ईयर के स्टूडेंट है उन सभी के लिए, और लास्ट पेपर इनका सत्ताईस जून दो हज़ार बाईस को होने वाला है। यहाँ पर मैंने बिल्कुल क्लियर कर दिया दोस्तों। और ये सभी टाइम टेबल जैसे BA BA first year, second year, third year का, साथ में जो Bsc के स्टूडेंट है first year, second year, third year का, और साथ में जो Bcom के स्टूडेंट है first year, second year, third year का, सभी का टाइम टेबल आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो वहां पर जाकर क्लिक कर लेना और डायरेक्ट आप टेलीग्राम पर पहुंच जाओगे और वहां से आप बिल्कुल क्लियर देख लेना। बाकी यहां पर मैंने बिल्कुल क्लियर कर दिया है, आपकी परीक्षाओं का टाइम डेढ़ घंटे का रहने वाला है। आपकी परीक्षा तीस मई से स्टार्ट हो रही है और बाकी आप सभी को ऑल the best. आपको सबसे पहले मैंने बता दिया कि आपका exam time table जारी हो गया है। तो बस आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।